शादी के चार महीने के बाद अपने जुड़वा बच्चों को जन्म देने वाली एक्ट्रेस Nayantara इस वक्त काफी मुश्किलों में है। Nayantara के ट्विन बच्चों को लेकर अब सरकार में शक पैदा हो गया है। Nayantara और उनके पति Vignesh Shivan पर सवाल उठाए जा रहे हैं कि क्या उन्होंने सरोगेसी की प्रोसेस के सही नियमों का पालन किया था। तमिलनाडु के स्वास्थ्य मंत्री सुब्रमण्यम ने कहा कि वो इस मामले की जांच कर रहे हैं। हेलो फ्रेंड्स, आपने लॉगिन किया है FilmiBeat. साउथ की सुपरस्टार Nayantara और उनके पति Vignesh Shivan ने जुड़वा बच्चों का welcome किया है। आपको बता दें, संडे यानी कि नौ अक्टूबर को सोशल मीडिया पर ढेर सारी फोटो शेयर कर विघ्नेश और Nayantara ने अपने पेरेंट्स बनने की खबर को फैंस के साथ शेयर किया। अब भाई चार महीने के बाद अगर अचानक से वो अपने जुड़वा बच्चों की अनाउंसमेंट करेंगे तो किसी को भी हैरानी होगी कि आखिर चार महीनों के बाद ही कोई बच्चे पैदा कैसे कर सकता है। दोनों के फैंस इस सरप्राइज के बाद बेहद खुश हुए तो वहीं उन्हें बधाइयां भी देने लगे। इस बीच ट्विटर पर सरोगेसी और अडॉप्शन को लेकर बहस भी छिड़ गई है। कई यूजर्स का कहना है कि Nayantara ने सरोगेसी का रास्ता अपनाकर सही नहीं किया। अब इस मामले में सरकार भी जुड़ गई है। Nayantara के ट्विन बच्चों को लेकर सरकार में शक पैदा हो गया और अब उन्होंने बताया है कि आखिर शादी के चार महीनों के बाद जिस तरीके से जुड़वा बच्चों का welcome किया है दोनों ने, उसको लेकर सरकार का मानना है कि सरोगेसी को लेकर जो सरोगेसी का प्रोसेस होता है उसके सही नियमों का पालन नहीं किया गया। तमिलनाडु के स्वास्थ्य मंत्री सुब्रमण्यम ने कहा है कि वो इस मामले की जांच कर रहे हैं। अभी तक ये साफ नहीं हो पाया कि इस मामले में सरोगेसी के रूल्स को फॉलो किया गया है या फिर नहीं। अब देखना होगा कि क्या भारत में किसी भी कपल के लिए सरोगेसी का रास्ता शादी के पांच सालों बाद भी अपनाने का नियम है या फिर नहीं। अभी तमिलनाडु सरकार का कहना है कि वो इसकी जांच कर रही है कि क्या Nayantara या विघ्नेश ने सरोगेसी के जरिए बच्चे पैदा करने के रूल्स को फॉलो किया या फिर उनका उल्लंघन किया है। हेल्थ मिनिस्टर कल इस मामले में पूछताछ करेंगे। बताया जा रहा है कि सरोगेसी एक्ट दो हज़ार इक्कीस के मुताबिक कानूनी रूप से शादीशुदा जोड़ा ही सरोगेसी की मदद ले सकता है। Nayantara Vignesh Shivan की शादी पर भी सवाल उठाए जा रहे हैं। बताया जा रहा है कि दोनों ने तकरीबन चार महीने पहले नौ जून को शादी रचाई। ऐसे में देखा जाएगा कि शादी करने के बाद क्या दोनों ने अपनी शादी को रजिस्टर करवाया या फिर नहीं। यानी कि ये है कि विघ्नेश और Nayantara अपने बच्चों को लेकर काफी मुश्किलों में पड़ते नजर आ रहे हैं। संडे को Vignesh Shivan ने इंस्टाग्राम पर Nayantara और अपने पेरेंट्स बनने का ऐलान किया। उन्होंने बताया कि उन्हें जुड़वा बेटे हुए हैं। दोनों बेटों के नन्हे पहरों को चूमते हुए Nayantara और Vignesh Shivan बेहद खुश नजर आए। फोटोज को शेयर करते हुए शिवन ने लिखा कि नयन और मैं आज अम्मा अप्पा बन गए। हमें ट्विन बेटे हुए, हमारी सारी दुआओं, हमारे पूर्वजों का आशीर्वाद मिलकर हमारे दोनों बच्चों के रूप में मिला है। आप सभी की दुआएं हमें चाहिए। उइर और उलगम। नौ जून को Nayantara Vignesh Shivan ने चेन्नई में शादी रचाई थी। एक्टर डायरेक्टर की इस जोड़ी को फैंस ने बेहद प्यार दिया। दोनों की शादी धूमधाम से हुई और दोनों की शादी की ढेर सारी फोटोज सोशल मीडिया पर वायरल हुई। लेकिन जिस तरीके से शादी के चार महीनों के बाद विघ्नेश और Nayantara ने अपनी जिंदगी में दो जुड़वा बच्चों का welcome किया, उसके बाद मानो उनके बच्चों का जो टॉपिक है सोशल मीडिया पर कंट्रोवर्सी का हिस्सा बन चुका है। लोगों का मानना है कि Nayantara का कोई बेबी बम्प नजर नहीं आया, कुछ भी ऐसा पता नहीं चला जिसकी वजह से वो एक्सपेक्ट कर रहे हों, ऐसा उन्होंने फैंस के साथ शेयर किया हो। अचानक से चार महीनों के बाद आखिर उन्होंने किस तरीके से बच्चों का अनाउंसमेंट कर दिया। अब इस पूरे मामले पर सरकार भी घुस चुकी है और सरकार कह रही है कि इस मामले में हम जांच करेंगे। फिलहाल तो आप हमें कमेंट सेक्शन में आकर बताएं कि Nayantara और विघ्नेश के बच्चों की कंट्रोवर्सी पर क्या राय है आपकी। अगर आपने अभी तक FilmiBeat को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। अगर आप हमारा ये वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो उसे भी लाइक कीजिए। बॉलीवुड टीवी से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए FilmiBeat.